बच्चे का आधार कार्ड कैसे बनवा सकते हैं? मौजूदा समय में आधार कार्ड जीवन में काफ़ी अहम हो गया है। पैन कार्ड, बैंक खातों, मोबाइल नंबर से आधार कार्ड जोड़ना अनिवार्य है। अब स्कूल में दाखिले के दौरान बच्चों का भी आधार कार्ड मांगा जा रहा है। बच्चे का आधार नहीं होने पर स्कूल एक निश्चित समय के अंदर आधार बनवाने को कह रहे हैं। इसलिए बच्चे का आधार कार्ड जल्द बनवाने में ही समझदारी है। अगर आपने अभी तक अपने बच्चों का आधार कार्ड नहीं बनवाया है तो जितनी जल्द हो सके आपको बनवा लेना चाहिए। इससे आपके भविष्य में आपके बच्चे के लिए कई चीज़ें आसान हो जाएंगी। ऐसे कई मौके आएंगे जब बच्चों को पहचान पत्र की ज़रूरत होगी और आधार इसके लिए सर्वश्रेष्ठ विकल्प है। सरकारी कार्यक्रमों से लेकर विदेशी में सरकार द्वारा छात्रवृत्ति हासिल करने तक आधार कार्ड कई चीज़ों को आसान कर देता है। स्कूल के अलावा बच्चों के बचत खातों के लिए भी आधार कार्ड जरूरी है। फिलहाल बैंक में नाबालिग का बचत खाता खुलवाने के लिए अभिभावक का आधार कार्ड अनिवार्य है। नाबालिग का जन्म प्रमाण पत्र और पहचान पत्र ही काफ़ी है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि बच्चों का ड्राइविंग लाइसेंस और वोटर आईडी नहीं बनता, ऐसे में आधार कार्ड बतौर सरकारी पहचान पत्र के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। निजी संस्थान भी इसे मानने से इनकार नहीं कर सकते। पासपोर्ट भी सरकार द्वारा जारी पहचान पत्र के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, मगर देश में पासपोर्ट रखने वाले लोगों की संख्या काफ़ी कम है। आज नहीं तो कल आपको आधार कार्ड बनवाना ही है, तो पहले ही बनवा लेने में समझदारी है। आइए जानते हैं क्या है पाँच साल से कम बच्चों का आधार कार्ड बनवाने की प्रक्रिया। पहला, पाँच साल से कम आयु के बच्चों के लिए आपको सिर्फ आधार कार्ड पंजीकरण केंद्र में जाकर उनके नाम का फॉर्म भरना होगा। इसके साथ ही आपको बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र और अपने आधार कार्ड की कॉपी भी देनी होगी। ध्यान रखिए, इस दौरान आपको अपना असली आधार कार्ड भी अपने साथ रखना जरूरी है। यदि आवेदनकर्ता की उम्र पाँच साल से कम है तो आधार बनाने के लिए उसका बायोमेट्रिक जांच नहीं होगी, यानी उसके फिंगरप्रिंट्स और रेटिना का स्कैन नहीं लिया जाएगा। ऐसे आवेदनकर्ताओं का सिर्फ फोटो ही काफ़ी है। ऐसी स्थिति में बच्चों का आधार कार्ड उनके माता-पिता के आधार कार्ड के साथ जोड़ा जाएगा। बच्चों के पाँच साल का होने पर उनकी दसों उंगलियों के फिंगरप्रिंट, रेटिना स्कैन और फोटोग्राफ देना अनिवार्य है। यदि आवेदनकर्ता की उम्र पाँच साल से कम है और उसके माता-पिता के पास आधार कार्ड नहीं है तो ऐसी स्थिति में उनका आवेदन रद्द कर दिया जाएगा।
यदि बच्चे की उम्र पाँच साल से अधिक है तो पाँच साल से अधिक आयु वाले बच्चों के Aadhaar card के लिए पंजीकरण फॉर्म भरना अनिवार्य है। इसके साथ ही उनसे जन्म प्रमाण पत्र की कॉपी और स्कूल का पहचान पत्र जमा कराना अनिवार्य है। स्कूल का आईडी नहीं होने पर स्कूल के लेटर हेड पर लिखित रूप से घोषणा पत्र जमा करवाना होता है। हालांकि यदि उस समय बच्चा स्कूल या किसी भी शिक्षा संस्थान का हिस्सा नहीं है तो माता पिता का Aadhaar card पर्याप्त माना जाएगा, बशर्ते उसे किसी राजपत्रीय अधिकारी या क्षेत्र के तहसीलदार द्वारा सत्यापित करवा लिया गया हो। हालांकि सभी मामलों में बच्चों का प्रमाण पत्र अनिवार्य ही रहेगा। एड्रेस प्रूफ के लिए राजपत्रीय अधिकारी अथवा क्षेत्रीय सांसद या विधायक, तहसीलदार, ग्राम पंचायत या उसके बराबर प्राधिकरण द्वारा जारी प्रमाण पत्र तस्वीर सहित ही मान्य होगा। इसके अलावा कोई भी अन्य एड्रेस प्रूफ स्वीकार नहीं होगा। इसके अलावा आवेदक की भी दसों उंगलियों के फिंगरप्रिंट, रेटिना स्कैन, फोटोग्राफ भी लिए जाते हैं। हालांकि आधार की यह प्रक्रिया 15 साल की उम्र पार कर लेने के बाद भी दोहराई जाती है। इसके अलावा बाकी प्रक्रिया एक वयस्क के Aadhaar card की प्रक्रिया के समान ही है। भारतीय अद्वितीय पहचान प्राधिकरण UIDAI ने बच्चों, नाबालिगों और वयस्कों का Aadhaar card का अलग अलग वर्गीकरण नहीं किया है। इसे अलग अलग उम्र पर हासिल किया जा सकता है। इसके लिए आपके दस्तावेज पूरे होने जरूरी हैं। हालांकि यह जान लें कि अगर बच्चे की उम्र 15 वर्ष से कम है तो 15 वर्ष के उम्र पार करने के बाद उसे फिर से बायोमेट्रिक की प्रक्रिया से गुजरना होगा। इसके बाद इस प्रक्रिया को दोबारा कहीं नहीं दोहराना होगा। शून्य से पाँच साल तक के बच्चों के लिए नीले रंग के Aadhaar card जारी किए जाते हैं। इस बारे में अधिक जानकारी के लिए आप Aadhaar card सेवा की वेबसाइट www.uidai.com पे जा सकते हैं। धन्यवाद।